डियर स्टूडेंट्स, आज हम BSc part third botany practical के इकोलॉजिकल पार्ट के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। इसमें जो बॉटनी का जो प्रैक्टिकल होता है उसका जो सिलेबस है वो इकोलॉजी पार्ट तीनों पेपर्स से मिलके बनता है। तो जो इकोलॉजी का पेपर है उसके जो एक्सरसाइजेज हैं वो इस प्रकार से हैं कि कुछ फाइटोलॉजिकल फाइटोसोशोलॉजिकल स्टडीज़ हैं, सॉइल एनालिसिस है, मॉर्फोलॉजिकल और एनाटॉमिकल एडेप्टेशंस हैं कुछ हाइड्रोफाइट्स और जीरोफाइट्स में, और जो नाइन नंबर पे आपको दिख रहा है ecological instruments and their working. आज हम इसी टॉपिक पे आपको जानकारी देंगे इकोलॉजिकल इंस्ट्रूमेंट, जो कि इकोलॉजी से या पारिस्थितिकी के जो प्रैक्टिकल्स हैं उनमें कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स काम में आते हैं। इनमें जो सबसे important instrument maximum minimum thermometer है, जो कि बहुत ही उपयोगी इंस्ट्रूमेंट है पारिस्थितिकी दृष्टि से या पारिस्थितिकी के जो हम प्रायोगिक कार्य करते हैं उसमें मैक्सिमम मिनिमम थर्मामीटर हमारे बहुत काम आता है। मैक्सिमम मिनिमम थर्मामीटर या उच्चतम न्यूनतम तापमापी, इस उपकरण के द्वारा हम हवा का न्यूनतम व उच्चतम ताप का पता लगा सकते हैं। वैसे तो हम ये जो इंस्ट्रूमेंट हम ये इसमें देख रहे हैं चित्रों में, इनको हम लैब्स में देखते हैं, प्रयोगशाला में हम इनका सिद्धांत के बारे में समझते हैं, लेकिन उससे पहले हम कुछ चित्र के माध्यम से भी इसकी जानकारी ले रहे हैं। इस मैक्सिमम मिनिमम जो थर्मामीटर है इसमें मैक्सिमम टेम्परेचर और न्यूनतम मिनिमम टेम्परेचर दिन का वो हम मालूम करते हैं। जैसे जब दिन दोपहर के वक्त उच्चतम तापमान होता है, उसके बाद सूर्योदय से के बाद या सूर्योदय से कुछ देर पहले जो रिकॉर्ड किया जाता है टेम्परेचर, तो इसकी जो संरचना है आप देख रहे हैं, उच्चतम न्यूनतम तापमापी एक यू आकार की कांच की नली का बना हुआ है, जिसके दोनों सिरों पर हमें बल्ब दिखाई दे रहे हैं और इनमें अल्कोहल भरा होता है। ये जो रेड है ये अल्कोहल भरा होता है। नली में नीचे की तरफ ये जो ग्रे ब्लू कलर का दिख रहा है ये पारा होता है, मरकरी।
में मरकरी भरा होता है। पारे के ऊपर ये इस आर्म में भी और इस आर्म में भी दोनों तरफ एक मेटल के इंडिकेटर लगे। ये मेटलिक है, धातु के बने हुए ये इंडिकेटर्स है ना, ये लगे हुए रहते हैं यहाँ। और इसमें दोनों तरफ टेम्परेचर का ग्रेडिंग किया हुआ है, दोनों तरफ आप देख रहे हैं। अब ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है? इसका प्रिंसिपल है कि जब हवा का ताप बढ़ता है तो ये जो अल्कोहल है ये फैलता है। जब अल्कोहल फैलता है तो ये पारे को नीचे की ओर धकेलता है। तो ये पारा जब जब अल्कोहल फैलेगा और इस पारे को नीचे की ओर धकेलेगा तो इस भुजा में एल्को पारा जो है वो ऊपर की ओर बढ़ जाता है। जब ऊपर बढ़ता है तो इसका जो ये जो इंडिकेटर है, मेटल का इंडिकेटर, ये भी ऊपर की ओर बढ़ जाता है। तो हमें यहाँ पर टेम्परेचर इधर वाली आर्म में मैक्सिमम टेम्परेचर मालूम पड़ता है। और जब हवा में जब तापक्रम कम हो जाता है तो इसका अल्कोहल सिकुड़ता है। जब इसका अल्कोहल सिकुड़ता है तो इसके कारण इसमें पारा जो है वो इसी में ऊपर की ओर बढ़ने लगता है। जब ये यहाँ से ये अल्कोहल सिकुड़ेगा, छोटा होगा, कम होगा, तो ये एल, ये जो पारा है ये इधर की ओर बढ़ने लगेगा। यहाँ आप देख रहे हैं इसकी ग्रेडिंग ऊपर की ओर कम होती हुई जा रही है। तो इस भुजा में जब हम टेम्परेचर ले रहे हैं तो वो न्यूनतम ताप बताता है, मिनिमम टेम्परेचर वाली ये लाइन है। अगर हम इसके मेथड देखें तो हम इसको सबसे पहले क्या करते हैं कि जो थर्मामीटर है इसके दोनों जो इंडिकेटर्स हैं इनको एक चुंबक की सहायता से उनको इस जो पारे की जो सतह है इस पे स्पर्श करा देते हैं, यहाँ और इस जगह पर इस पे स्पर्श करा देते हैं। और स्पर्श करते हुए रखने के बाद तापमापी को जहाँ पर भी हमें टेम्परेचर लेना है वहाँ स्थित करके और सुबह सात बजे इस वाले में हम निचले सिरे का जो है ना वो टेम्परेचर नोट कर लेते हैं। ये होता है मिनिमम। फिर पुनः दिन के समय हमें जब टेम्परेचर लेना, मान लीजिए दो बजे लेना है, तीन बजे लेना है, तो हम इसको वापस से इन इंडिकेटर्स को इनके साथ में स्थिर कर देंगे और फिर फिर हम उसका उच्चतम तापमान इस वाले में ज्ञात कर लेंगे। और इसी तरह से उच्चतम और न्यूनतम तापक्रम लेकर के और उसको दो से अगर डिवाइड करते हैं तो औसत टेम्परेचर आ जाता है। इसमें इस प्रयोग, इसको जा टेम्परेचर लेते समय हमें कुछ सावधानियाँ भी रखनी चाहिए कि ये जो चुंबक की सहायता से दोनों निर्देशक जो हैं, ये इंडिकेटर्स, इनको पारे की सतह पर स्पर्श करा करके रखना चाहिए। तो ये एक उपकरण है जो कि पारिस्थितिकी प्रयोग में काम में आता है। दूसरा है पीएच मीटर। पीएच मीटर यानी कि पीएच नापना। और पीएच क्या होती है कि जब सब सभी जैविक अभिक्रियाएँ जो हैं वो माध्यम के हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्सिल आयन की सांद्रता से प्रभावित होती हैं। तो किसी भी विलयन में हाइड्रोजन आयन के जो नेगेटिव लॉगरिथम है या हम कहें कि प्रभावकारी हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता H plus की सांद्रता को पीएच कहते हैं। पीएच की वैल्यू और पीएच का मान जीरो से लेके चौदह तक होता है। जब पीएच सेवन होती है तो हम उस विलयन को कहते हैं उदासीन, और अगर सात से कम हो तो एसिडिक, और सात पीएच से अधिक होती है तो हम इसको कहते हैं अल्कलाइन। तो इस तरह से हम पीएच का मान जो है हम अम्लीयता या क्षारीयता ये हमें पता चलती है। तो ये जो पीएच मीटर है, इस पीएच मीटर के अंदर दो इलेक्ट्रोड लगे रहते हैं। ये देखिए, दो इलेक्ट्रोड है और दोनों जो इलेक्ट्रोड हैं वो H plus सांद्रता वाले जो अलग-अलग सांद्रता वाले विलयन में डुबोने पर, और दोनों इलेक्ट्रोड एक पोटेंशियोमीटर या इससे इम्पिडेंस वोल्ट मीटर से जुड़े हुए रहते हैं। अगर हम सबसे पहले देखें तो दो जो इलेक्ट्रोड है, एक रेफरेंस इलेक्ट्रोड होता है और एक ग्लास इलेक्ट्रोड होता है। ये देखिए आप, ये रेफरेंस इलेक्ट्रोड और एक मेजरिंग इलेक्ट्रोड। जो रेफरेंस इलेक्ट्रोड है वो एक कांच की नली के अंदर एक दूसरी कांच की नली के कॉम्बिनेशन से बनता है और उसके अंदर एक प्लेटिनम का एलिमेंट एलिमेंट होता है जो कि मरकरी में डूबा रहता है। तो पारे के नीचे की तरफ मर्क्यूरस क्लोराइड का जो है ना वो पेस्ट होता है। कांच की जो बाहर की नली होती है उसमें सैचुरेटेड सॉल्यूशन होता है KCl का। जो ग्लास इलेक्ट्रोड होता है वो कांच की एक बंद नली होती है।
और इसके इसके ये शीर्ष पर एक बल्ब होता है। इस नली के अंदर एक पतली नली होती है, जिसकी की पूरी लंबाई में एक चांदी का तार लगा रहता है, सिल्वर, और उसके ऊपर सिल्वर क्लोराइड सिल्वर क्लोराइड का लेप होता है। और कांच की नली के शीर्ष पर बल्ब में point one S N S C L का विलयन भरा हुआ रहता है। तो इस इलेक्ट्रोड के द्वारा आयनों की जो सांद्रता है, एच आयन की सांद्रता, उसके बदलाव का पता चलता है। तो जब हम पीएच जो है वो फिर एक फॉर्मूला है, उस फॉर्मूले से पीएच को निकालते हैं, लेकिन उससे पहले पीएच का स्टैंडर्डाइजेशन भी किया जाता है। तो ये पीएच मीटर हैं जिनमें कि दो इलेक्ट्रोड्स हैं, लेकिन अब जो पीएच मीटर आने लगे हैं लेटेस्ट, वो डिजिटल पीएच मीटर आने लगे हैं। जैसे ये इसमें आप देख सकते हैं दो डिजिटल पीएच मीटर, ये पैन डिजिटल पीएच मीटर जिसकी कि इस नॉब ये बंद है, इसके को डिप कर देते हैं। डिप करने से जिस भी सॉल्यूशन की हमें लेनी होती है पीएच, और यहाँ पर ये इसकी सांद्रता हमें दिखाई देती है, उस पर पढ़ सकते हैं हम। या फिर ये जो कंबाइंड इलेक्ट्रोड्स, दो इलेक्ट्रोड थे पहले हमने देखे, अब कंबाइंड इलेक्ट्रोड्स भी आने लगे। इन कंबाइंड इलेक्ट्रोड्स के माध्यम से भी, और ये इससे जुड़े रहते हैं और यहाँ पे डिस्प्ले होती रहती है, पीएच हो जाती है। दोनों इलेक्ट्रोड्स का कॉम्बिनेशन है। तो पीएच मीटर बहुत ही महत्वपूर्ण एक उपकरण है जो कि इकोलॉजी के प्रैक्टिकल्स में काम आता है। किसी भी ऑर्गेनिज्म का उसका वातावरण किसमें रह रहा है, उसका अम्लीय माध्यम है, क्षारीय माध्यम है या उदासीन है, काफ़ी प्रैक्टिकल्स के अंदर इसको काम में लेते हैं। दूसरा जो एक बहुत ही उपयोगी इंस्ट्रूमेंट है, हॉट एयर ओवन। इस उपकरण के अंदर कांच की बनी हुई जो चीज़ें हैं, जैसे टेस्ट ट्यूब्स हैं, पेट्री प्लेट्स हैं, बीकर हैं, ग्लास हैं, पिपेट्स हैं, इन सबको हम स्टरलाइज करते हैं, संग क्या करते हैं, निर्जमित कर देते हैं। इसको आप देख रहे हैं, इसमें ये एक धातु का बना हुआ होता है, बाहर ये डोर है, हैंडल है ना, और नीचे दो नॉब्स जिसमें ऑन एंड ऑफ ये पावर की हैं, और थर्मोस्टेट है।
बाहर से हम देखें तो इस तरह का ओवन दिखाई पड़ता है। लेकिन अगर हम इसकी इंटरनल देखना चाहें तो ये इंटरनल स्ट्रक्चर आप देखिए, डबल जैकेट इसका चैम्बर है। ये थर्मामीटर कहीं में नीचे की तरफ या साइड में भी लगा हो सकता है। शेल्व्स हैं जो कि पोरस हैं, हवा का जिसमें आना जाना होता रहे। टेम्परेचर का इंडिकेटर वॉल्व है। इस हॉट एयर एंड ओवन में अब ये इंसुलेटेड होता है पूरा, ऊष्मारोधी, तो इसके अंदर जो भी हम तापक्रम को सेट कर दें तो वो स्थिर बना रहता है और लाइट से तो चलता ही है, विद्युत द्वारा संचालित रहता है। और इस तापक्रम को बनाए रखने के लिए इसके अंदर एक पीछे हीटिंग कॉइल रहती है और अंदर की तरफ एक पंखा भी होता है जिसमें गर्म हवा अंदर की ओर घूमती रहती है। और इस, इसके द्वारा हम किसी भी वस्तु को स्टरलाइज करने के साथ-साथ हम अगर कहीं ड्राई वेट लेना चाहते हैं कि, कि कम्प्लीटली ना इसमें से पानी का कंटेंट हटा करके और फिर वेट लिया जाए, ड्राई वेट ज्ञात करना हो, उसके लिए भी ये हॉट एयर ओवन काम आता है। इस ओवन में जो भी हमें टेम्परेचर चाहिए, निश्चित टेम्परेचर और निश्चित समय तक उसको रख कर जो भी हमारी वस्तु है या पदार्थ है उसको रख करके हम निर्जमित कर लेते हैं या ड्राई वेट हम मालूम करने के लिए काम में लेते हैं। पहले फ्रेश वेट ले लिया जाता है, फिर इसमें ओवन में रखने के बाद में जब सारा वाटर कंटेंट ख़त्म हो जाए तो उसके बाद में इसका ड्राई वेट ले लिया जाता है और उसमें उपस्थित हम जल की इस फार्मूले से फिर हम जल की मात्रा भी निकाल सकते हैं। तो ये इस तरह का उपकरण है, काफ़ी काम में आता है। पारिस्थितिकी जो प्रयोग करते हैं उनमें सबसे पहले काम में आने वाली चीज़ है, किसी भी चीज़ को बनाने के लिए हमें मेज़रमेंट करना होता है, तो उसे नापने के लिए या तोलने के लिए बैलेंस काम में ली जाती है और अधिकतर फिज़िकल बैलेंस काम में लेते हैं। फिज़िकल बैलेंस दो तरह की होती है, एक होती है सिंगल पेन बैलेंस और एक होती है डबल या समान आर्म वाली। ये आप देख रहे हैं, ये दो भुजाओं वाली बैलेंस है जिसमें कि एक ये यहाँ पर बीम होती है और इसके बीच में एक पॉइंटर लगा रहता है और जो इसके जो खम्भ है इसके नीचे की तरफ स्केल पर हिलता रहता है। इसके दोनों तरफ जो ये आप देख रहे हैं एजेस, दोनों पलड़े अगर खाली रहते हैं तो इसका जो इंडिकेटर है वो बीच में रहता है। तो एक जो इसका पैन है, इसमें हम वेट रख देते हैं। स्टैंडर्ड वेट्स तब तक रखते रहते हैं जब तक कि ये जो इंडिकेटर है ये बीच में नहीं आ जाए। मतलब बैलेंस की दोनों जो पेन्स हैं, दोनों भुजाएँ वो बराबर रहें। तो यहाँ ये आप देख सकते हैं इस तरह का ये वाला, ये बीच में पॉइंटर है, बैलेंसिंग ये स्क्रूज हैं इसमें, ये दोनों इसके पेन्स हैं। और जो सिंगल पेन बैलेंस है ये अब आजकल डिजिटल आने लगी हैं, तो ये आप देख सकते हैं डिजिटल सिंगल पेन बैलेंस, ये दो तरह की। ये बहुत ही काम में आने वाला उपकरण है इसके अंदर, जो कि इकोलॉजी के में काम में आता है। तो इस तरह से हमने कुछ इकोलॉजी के काम में आने वाले इंस्ट्रूमेंट के बारे में जानकारी ली। Thank you.